देश भर में लोग 22 जनवरी 2024 का इंतसार कर रहे हैं। इस दिन अयोध्या में राम मंतिर का उद्खाटन होगा, इस उद्खाटन सम्हारों को लेकर पूरे देश में रौनक देखते ही बन रही है। वही आयोध्या नगरी में श्वेराम नाम महा यग की गुंज भी सुनाईते रही है। आपको भी यग की खास चलग दिखाते हैं। और क्या कुछ तैयारियां चल रही है आपको भी दिखाते हैं। आप लोग तो जानता ही हूँ कि 2015 रहे का संकल्ब है। इतकरी परीब सब लोग भी जानते होंगे। उस जग में आप लोग भी आये होंगे। सब भी चरण किये होंगे। तो उस अंकल्ब को पूरा करने के लिए भागवान के प्राण परतिष्टा के सुबह औसर पर कोई भी कार्ज किया जाता है तो बिना भागवान के नाम के सफल नहीं होता है। इसलिए प्राण प्रतिष्टा को सफल बनाने है तो निर्भीग ने इस दावा के साथ मैं कहता हूं कि निर्भीग ने सफल बनाने है तो हमरे नैपाल से यह कई सहाजार साधू संतार हैं नाम को जपने के लिए जो सुरक्षित नौधी इस बाउंडरी मेरा कर के यह बाहर सार नहीं जाएंगे तो लोक अपना सुरक्षित इस बाउंडरी मेरेंगे नौधी नौरात एक हजार आठ मंदिर बना है आप लोग देख रहे हैं उसमें एक हजार आठ सिव लिंग कल रख दिया जाएगा और अभिसेख के साथ सीता राम का जाब नौ दिन नौ रात एक सवास्थ अश्ट जाम होगा और एक मेंन सीवलिंग बनेंगे जिसमें 2400 गंटा रुद्रा अभिसेख और सीता राम का जाब अश्ट जाम चलेगा इसमें ऐगारा सौ दंपती सौ बनाया गया है तो इगारा आदमों करना चाहिए राम भी होन था लेकिन दोसें अहाद ताम Candi ona 11 रूद्र होते हैं, इसलिए एक कुंड में 11 आदमी की आउती होनी चालिए, तो 11 बेक्ति इसमें दंपती बने हमन करेंगे, राम मंत्र से बालमिकी रमाइड पढ़ा जाएगा, बालमिकी रमाइड में 24 जार असलोक है, हर असलोक पर राम आये स्वाहा, बने राम के लिए, आ सतुरुधन जी का अवतार हुआ, वैसे अभी फिर हाल आप लोगों ने बिलकुल एक दाम सांत रहना, राम आवतार हो चुका है, राम के रूप में आप लोग बिलकुल मुदी को देखना, वो आवतारी पूरुस है, जोगी को भी आप लोग बिलकुल लश्मन जी के करक्दार आमाल दे लो शचरा माण तुरुण कर दो हो पिलकुल म होग हो आऊ sekali कि यहारो हुआर है नहीं में जी को लोगों हैं गे